हेलो दोस्तों, welcome to the channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी किस तरीके से हम spinach या पालक के बीज को grow कर सकते हैं और किस तरीके से हम इसकी केयर करेंगे ताकि हमें अच्छे से जो ऐसे पालक मिल पाए और हम इसका जो है यूज़ कर सकें। तो यहाँ पर दोस्तों, आज से करीबन 10 दिन पहले मैंने यहाँ पे इसके बीज लगाए थे पालक के, और अब जो इसमें काफ़ी अच्छे से पालक की ग्रोथ हो चुकी है। एक, एक प्लांट में 3 से 4 जो है पत्तियाँ भी निकलने लगी है। हाँ, कहीं कहीं पे थोड़ी थोड़ी अभी बाकी है ग्रोथ होना, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हम एक बार में बीज लगाते हैं तो सारी बीज एक बार में ही निकल आए। कुछ बीज जो है जल्दी निकल आती हैं, कुछ बीज जो है थोड़ी धीरे निकलती हैं। तो अब हम इसे ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ पे इसे 4 से 5 घंटे की धूप मिले। जितनी ज़्यादा इसे अच्छी धूप मिलेगी उतनी ही इसमें अच्छी ग्रोथ होएगी और उतनी ही हमें इसकी पत्तियाँ मिल पाएंगी। और वाटरिंग की बात करें तो हमें इसमें अब ऐसा पानी देना है ताकि इसकी मिट्टी जो है हमेशा मॉइस्ट रहे, हमेशा इसकी मिट्टी में जो है नमी बनी रहनी चाहिए, नहीं तो ये प्लांट जो है वो मुरझा जाएगा। और फर्टिलाइजिंग की बात करें तो हम आप इसमें हर 10 दिन में 1 से 2 चम्मच ही वर्मी कंपोस्ट डाल दें, वो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इनफ होता है। ऐसे तो ये हैवी फीडर प्लांट है, लेकिन आप अगर लगाने के टाइम में अगर इसमें अच्छे से फर्टिलाइजिंग कर देते हैं तो उसके बाद इसमें थोड़ी-थोड़ी फर्टिलाइजिंग करते रहते हैं हम, तो इसमें अच्छी ग्रोथ होती है। तो इसमें बस 1 से 2 चम्मच यहाँ पे वर्मी कंपोस्ट इस तरीके से हम स्प्रिंकल कर देंगे और उसके बाद जो है वाटरिंग कर देंगे, तो उससे जो है, अ, मिट्टी में जो है खाद चला जाएगा और सारे रूट्स तक जो है खाद पहुंच जाएगा। दोस्तों, अब देख लेते हैं हम कि इसको किस तरीके से हम grow कर सकते हैं और किस तरीके से हम इसको लगा सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने इसके लिए एक शैलो पॉट ले लिया है जिसकी गहराई थोड़ी कम होती है, लेकिन ये थोड़ा बड़ा साइज़ का गमला है और हम किसी भी तरीके के गमले में इसे लगा सकते हैं, लेकिन अभी मेरे पास यही खाली था इसलिए मैं इसी में grow करूँगी। और इसमें मैंने जो है मिट्टी भी भर ली है। इसकी मिट्टी के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 60% गार्डन सॉइल और 40% मैंने यहाँ पे कंपोस्ट यूज़ किया है। क्योंकि spinach एक जो है हैवी फीडर प्लांट है तो इसको कंपोस्ट की मात्रा जो है इसमें ज़्यादा चाहिए होती है। और कंपोस्ट के लिए आप कोई भी कंपोस्ट यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो गोबर की खाद हो या फिर वर्मी कंपोस्ट या फिर पत्ते की खाद हो। बस ध्यान रखें कि जो भी कंपोस्ट आप यूज़ करें वो ऑर्गेनिक हो। और यहाँ पर मैंने अब जो है इसमें बीज भी यहाँ पे ले लिए हैं। ये पालक के बीज इस तरीके के होते हैं spinach के। और यहाँ पर जो पानी, यहाँ पर जो ये मिट्टी है, अब मैं इसमें जो है अच्छे तरीके से वाटरिंग कर दूँगी। अच्छे तरीके से हमें इसे वाटरिंग कर देना है चा-, ताकि जो मिट्टी है हमारी हमेशा मॉइस्ट रहे।
और अब हम जो है इसके बीज को इस तरीके से बस स्प्रिंकल कर देंगे। ध्यान रखें कि कभी भी हमें ज़्यादा क्राउड नहीं करना है। अगर हम ज़्यादा क्राउड कर देते हैं तो उससे प्लांट को निकलने में जो है प्रॉब्लम होती है। बस इस तरीके से जो हमें स्प्रिंकल कर देना है। यहाँ पर मैंने सारे बीज को इस तरीके से स्प्रिंकल कर दिया है और मैंने ज़्यादा भीड़ नहीं की है और एक के ऊपर एक को बीज को भी नहीं डालना है, उससे प्लांट्स को निकलने में प्रॉब्लम होती है। अब हम क्या करेंगे, इसको हल्की हल्की मिट्टी की लेयर से जो है हमारे सीड्स को ढक देंगे। हम इस तरीके से जो है हल्की हल्की लेयर से ढक देंगे। सीड्स हमारी कोई भी दिखनी नहीं चाहिए, बस इस बात का हमें ध्यान रखना है। यहाँ पर मैंने मिट्टी से सीड्स को जो है ढक दिया है और ध्यान रखना है कि मिट्टी में ज़्यादा हमें दबाना नहीं है अपने सीड्स को। अगर हम ज़्यादा सीड्स को अंदर में दबा देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है प्लांट्स को निकलने में। और अब हम फिर से जो है इसमें अच्छे तरीके से वाटरिंग कर देंगे और अब हम इसे ऐसी जगह पे रख देंगे जहाँ पे इसे सुबह में एक से दो घंटे की धूप मिले। और जो इसकी मिट्टी को हमेशा हमें मॉइस्ट रखना है, मिट्टी में हमेशा नमी बनी होनी चाहिए। बस इसे इस तरीके की मिट्टी में हम रख देंगे। और और अब जहाँ जहाँ अगर सीड्स हमें नज़र आ रही है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं सीड्स नज़र आ रही है पानी देने के बाद, तो हम फिर क्या करेंगे, हल्की हल्की मिट्टी की इस तरीके से डाल देंगे ताकि जो सीड्स बस दिखे ना।
तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।